नमस्कार दोस्तों और स्वागत आपका काम की बात में और आज हम आपको विराट कोली के बारे में कुछ रोचक तत्य बताएंगे लेकिन इससे पहले कि हम आपको ये महतुपूर्ण जानकारी दें आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिये गए बैल आइकन को दवाएं ताकि आप देख पाए हमारी वीडियो सबसे पहले तो चली शुरू करते हैं अपनी बल्लेबाजी से दुनिया को चोकाने वाले विराट कोली आज किर्केट की दुनिया में अपनी एक अलग पहचान बना चुके हैं और 5000 और 5000 रन बनाने वाले खिलाडी हैं मलिंगा डेल्स्टेन और मिचल जोंसन जैसे बोलोरों की बेखोब दुनाई करने वाले कोली कहते हैं कि उन्हें वसीम अकरम से सबसे ज़्यादा डर लगता था अगर अकरम आज बोलिंग करते तो कोली को परिसान कर सकते थे विराट कोली सचिन के बहुत बड़े फैन हैं लेकिन वो सबसे ज़्यादा इजद एभी डविलियर्स को देते हैं कोली को गाणिया ते चलाने का बड़ा सोक है विवियन रिचर्ड्स कहते हैं कि कोहली की बैटिंग देखकर उनको अपना समय याद आ जाता है विराट कोहली का निकनेम चीकु है और टीम के सभी लोग उन्हें इसी नाम से पुकारते हैं कोहली को 2012 में ICIC ODI Cricketer of the Year चुना गया और उस समय उनकी उमर केवल 23 साल थी 16 October 2013 को उस्ट्रेलिया के खिलाफ 52 गेंदों में सेंचुरी बनाकर कोली भारत की ओसे वंडे में सबसे तेज सेंचुरी लगाने वाले बल्लेबाज बने बांगला देश के खिलाफ 136 रन बनाकर विराट कोली सबसे तेज 19 सतक लगाने वाले खिलाडी बने थे इससे पहले कोली ने 10, 15 और 18 सतक भी सबसे तेजी से बनाए है कोली ने भारत को 2008 का Under-19 World Cup चिताया था कोली ने मातर 133 इनिंग्स में 20 सतक लगा दिये थे वहीं सचिन तेंदुलकर को 20 सतक लगाने के लिए 1977 इनिंग्स खिलनी पड़ी थी कोली विश्व के ऐसे अकेले क्रिकेटर हैं जन्होंने लगातार तीन टेस्ट पारियों में सैंचुरी बनाई है विराट कोली को उनके अच्छे प्रदर्शन के लिए पदम श्री पुरुसकार से भी नवाजा जा चुका है जब से विराट कोली आये है भारत पांच बार तीन सो से ज्यादा का स्कोर चेज कर चुके हैं रंड चेज करने के मामले में कोली का बल्ले बाजी ओसत 62 है जो विश्व में सबसे अच्छा है कोली गरी बच्चों की मदद के लिए कोली फांडेशन चलाते हैं विराट कोली टेस्ट में 16 सतक और 2 दोरे सतक लगा चुके हैं कोली के वंडे में भी 27 सतक और 49 अर्द सतक हैं IPL में भी कोली के 4 सतक और 28 अर्द सतक हैं तो दोस्तों यह थी कुछ रोचग बाते विराट कोली के बार हैं आपको ये जानकारी कैसे लेगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले क्योंकि हम ऐसे ही रोचक्ष बातें आपके लिए लेकर आते रहेंगे तब तक के लिए धन्यवाद